क्या आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं? क्या आपको जी के, जी एस या करंट अफेयर्स में प्रॉब्लम होती है? तो जुड़िए इंडिया के best study platform MJT education से। डाउनलोड कीजिए एमजेटी ऐप, जहां आपको मिलेगा Static GK, स्पेशल जीके और करंट अफेयर्स की videos, PDF, quizzes, audio revision बिल्कुल फ्री में, और साथ ही अपकमिंग एग्जाम के मॉक टेस्ट, ई बुक्स और स्टडी मटेरियल्स। तो देर किस बात की, download the MJT app now.
नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का mishra ji technical YouTube channel में। Daily GK Test की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग बात करेंगे SET 15 की। previous year के क्वेश्चन दोस्तों सॉल्व कराए जाते हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में होते हैं। क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, हर एक क्वेश्चंस को डिटेल में एक्सप्लेन करके बताया जाता है, तो इससे आपके पाँच से छः क्वेश्चंस प्रत्येक क्वेश्चन से एक्स्ट्रा मिल जाते हैं। तो वीडियो को जल्दी से कर दीजिए दोस्तों लाइक, अपने दोस्तों के पास शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही वीडियोज़ रोजाना पाने के लिए। और दोस्तों इसकी क्विज़ भी प्रोवाइड की जाती है, इसकी क्विज़ मिल जाएगी आपको एमजेटी ऐप पर, तो एमजेटी ऐप ज़रूर इंस्टॉल कीजिए, वहाँ पर इसकी क्विज़ और भी बहुत सारे मटेरियल्स मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों अब ज़्यादा देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है, शतरंज के खेल में सर्वाधिक शक्तिशाली मोहरा कौन सा होता है? तो सबसे शक्तिशाली मोहरा होता है दोस्तों रानी, रानी या वजीर, कहीं कहीं पर आपको वजीर भी मिलेगा, ये दोनों एक ही को कहते हैं, ठीक है। रानी या वजीर जो है ये सबसे शक्तिशाली मोहरा होता है। क्यों? क्योंकि दोस्तों ये लगभग सभी की चाल चल सकता है, ठीक है। सिर्फ अगर घोड़ा की चाल अगर हटा दिया जाए, घोड़े की चाल अगर हटा दिया जाए शतरंज के खेल में, क्योंकि वो ढाई कदम चलता है, एक दो ढाई, लेकिन उसके अलावा ये बाकी सभी की चाल चल लेता है, वजीर जो होता है, रानी जो होता है शतरंज में। ओके, शतरंज गेम के बारे में आज हम लोग बात करते हैं। दोस्तों इसमें चौंसठ बॉक्सेस बने होते हैं, एट इंटू एट का चौंसठ बॉक्सेस बने होते हैं वाइट और ब्लैक में, ठीक है। तो ये भी पूछा जा सकता है कि कितने खाने होते हैं चेस के शतरंज के गेम में, बोर्ड में, ये भी पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है। चौंसठ वर्ग होता है और वर्गाकार ये होता है। ओके, दूसरा चीज़ ये कूटनीति का गेम ये माना जाता है और इसका जन्म भारत में ही हुआ था, यानी इसकी ये शतरंज गेम जो है ये भारत की ही then है। ओके, अच्छा, इससे रिलेटेड कुछ वर्ड हैं जो आपके लिए जानने ज़रूरी हैं, जैसे चेकमेट हो गया, ठीक है, बिशप गैम्बिट हो गया, चेकमेट स्टेलमेंट हो गया, पान नाइट चेक हो गया, ये सब जो है वर्ड ये इसी गेम से संबंधित हैं। खेल से संबंधित शब्दावली भी दोस्तों पूछी जाती है एग्जाम में, तो ये आपको पता होना चाहिए। अब शतरंज से जुड़े दोस्तों कुछ स्टार हैं हमारे इंडिया के भी, उनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। जैसे सबसे पहला नाम आता है विश्वनाथन आनंद, भारत के पहले ग्रैंड मास्टर, चेस के इंडिया के पहले ग्रैंड मास्टर थे और इनको उन्नीस सौ बानवे में पहला राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड मिला। खेल के क्षेत्र का सबसे बड़ा अवार्ड होता है राजीव गांधी खेल रत्न, और इनको ही सबसे पहला मिला था, ठीक है, इसे भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट बात करते हैं, एंड्राइड के विकास के लिए आधिकारिक भाषा कौन सी है? एंड्राइड दोस्तों आप लोग जो फ़ोन यूज़ करते हैं एंड्राइड या आईओएस कुछ लोग यूज़ कर रहे होंगे, उसमें जो एंड्राइड ऑपरेटिंग सिस्टम होता है इसकी ऑफिशियल लैंग्वेज होती है जावा। ये जावा में लिखा गया रहता है, ठीक है। जावा एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस होती हैं जैसे सी शार्प हुआ, सी प्लस प्लस हुआ, सी लैंग्वेज हुआ, जावा हुआ, ठीक है। तो ये सब प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हैं, इनमें से जावा पर एंड्राइड का प्रोग्राम लिखा गया रहता है, ठीक है, जो आप एंड्राइड का यूज़ करते हो। विंडोज़ में क्या होता है, विंडोज़ में दोस्तों मैक्सिमम यूज़ होता है सी प्लस प्लस का, ठीक है, और यही सबसे बड़ा कारण होता है कि आप लोग एंड्राइड मोबाइल ऐप को डायरेक्टली विंडोज़ में नहीं रन करा सकते हो, ठीक है, उसका ऑपरेटिंग सिस्टम दूसरा होता है। हालांकि ऐसा नहीं है कि विंडोज़ उस पर नहीं लिखा जा सकता, लिखा जा सकता है, लेकिन कुछ डिफरेंस होता है, उसको हम लोग कभी और बात करेंगे। दोनों लैंग्वेज, हर एक लैंग्वेज में कुछ ना कुछ डिफरेंस होता है। हालांकि जावा और सी प्लस प्लस दोनों ही दोस्तों ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड ही लैंग्वेज होती हैं, ठीक है। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड लैंग्वेज का क्या मतलब हुआ, जैसे एक होता है सी, सी लैंग्वेज आपने सुना होगा, एक होता है सी प्लस प्लस, इसी का एडवांस वर्जन है। तो सी लैंग्वेज जो है ये कॉमन लैंग्वेज है प्रोग्रामिंग की, लेकिन सी प्लस प्लस जो हो जाता है ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड हो जाता है, यानी कि अगर कोई पार्टिकुलर टास्क करना है तो उसके लिए सी प्लस प्लस में प्रोग्रामिंग लिखेंगे किसी ऑब्जेक्ट के लिए, ठीक है, स्पेशल तरीके से। तो ये सभी चीज़ें होती हैं, इसके बारे में आपको कभी डिटेल में बताया जाएगा, कंप्यूटर की क्लास जब आगे ली जाएगी तो। इससे रिलेटेड कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट जानते हैं, जैसे कोबॉल। कोबॉल दोस्तों इसका फुल फॉर्म होता है common business oriented language. Common business oriented language नाम से ही स्पष्ट है कि ये बिजनेस ओरिएंटेड है, ठीक है। तो बिजनेस से ओरिएंटेड को जो भी लैंग्वेज है अगर इसके बारे में पूछा जाए तो आप बताएंगे कोबॉल। इसके बाद फॉरट्रान दिख रहा है, फॉरट्रान यानी फार्मूला ट्रांसलेशन। फार्मूला ट्रांसलेशन नाम से इसमें भी स्पष्ट है कि ये फार्मूला वगैरह जैसे कि मैथ के फार्मूला वगैरह हो गए, उनको हल करना, उनको सॉल्व करना हुआ तो इस लैंग्वेज का यूज़ किया जाता है। क्लियर। अच्छा, मैंने आपको इसी सीरीज़ में एक दिन बताया था कि गूगल का ऑपरेटिंग सिस्टम है एंड्राइड, ऐसे ही विंडोज़ जो है ये माइक्रोसॉफ्ट का ऑपरेटिंग सिस्टम है, ऐसे ही अब एप्पल का जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो है आईओएस, ठीक है, आईओएस है। नेक्स्ट, बेगल शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? बेगल, बेगल शब्द का प्रयोग दोस्तों टेनिस में किया जाता है। टेनिस में, टेनिस में बेगल वर्ड यूज किया जाता है। अभी मैंने आपको शुरुआत में बताया कि ये जो खेलों से संबंधित शब्दावली होती हैं ये भी इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है। अब देखिए टेनिस खेल में क्या होता है दोस्तों कि सिंगल्स खेले जाते हैं या डबल्स खेले जाते हैं, ठीक है। तो अगर कोई सिंगल्स का खेला जा रहा है गेम या डबल्स का ही खेला जा रहा है, जब दोनों स-, दोनों अपोनेंट के स्कोर जो हैं वो बराबर हो जाते हैं, तो जब स्कोर बराबर हो जाता है तो उसे कहा जाता है लव, ठीक है। जैसे मान लीजिए टू हो गया इसका स्कोर और टू हो गया दूसरे खिलाड़ी का स्कोर, तो कहेंगे टू लव, ओके। इसके बाद एक होता है चेंज करना, जब दोस्तों बीच बीच में कभी कभी चेंज करना पड़ता है सेट, इस कोर्ट से इन्हें इधर आना पड़ेगा और इन्हें इधर जाना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद होता है स्मैश करना। स्मैश यानी कि जैसे स्मैश आप लोग सुनते होंगे, वॉलीबॉल में भी ये वर्ड है कॉमन, वॉलीबॉल में और टेनिस में और बैडमिंटन में कुछ वर्ड हैं जो कॉमन मिलेंगे, जैसे सर्विस करना, स्मैश करना, ठीक है, लव हुआ स्कोर का, ठीक है। ये सब वर्ड हैं जो इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं एग्जाम में कि ये वर्ड, पर्टिकुलर वर्ड जो है ये किस खेल से संबंधित है, ठीक है, तो आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। सेंटीग्रेड जो तापमान के माप का यूनिट है, निम्नलिखित में से किस पर नामित है? अब देखिए सेंटीग्रेड पूछा गया है। सेंटीग्रेड यानी इसे आप लोग सेल्सियस भी बोलते हैं, ठीक है, डिग्री सेल्सियस बोलते हैं, तो यहीं से आप नाम निकाल सकते हैं। ऑप्शंस पर ध्यान देंगे तो एंडर्स सेल्सियस, एंडर्स सेल्सियस ने ही दोस्तों सेंटीग्रेड की खोज की थी। सेल्सियस जो पैमाना चलता है वो जीरो डिग्री सेल्सियस से सौ डिग्री सेल्सियस तक चलता है, यानी कि जीरो डिग्री सेल्सियस पर पानी जो होगा वो बर्फ़ बन जाएगा और सौ डिग्री सेल्सियस पर पानी जो होगा वो उबलने लगेगा। तो इसे हम लोग क्या कहते थे, वर्ड बाय वर्ड मैंने आपको बताया हुआ है इस सीरीज़ में कि अगर कोई पानी है वो बर्फ़ बन जा रहा है तो जिस पॉइंट पर, जिस टेम्परेचर पर बन रहा है उसे कहेंगे हिमांक, ठीक है। अगर वो कोई पानी पानी है वो बॉयल होने लगता है, यानी कि वो उबलने लगता है किसी एक टेम्परेचर पर, तो उसे कहेंगे क्वथनांक उसका। तो 100 डिग्री सेल्सियस पर इसका क्वथनांक हुआ। क्लियर है? ये सब चीज़ें दोस्तों आपको जानना चाहिए और मैं आपसे बार-बार कहता हूँ आप लोग रिवीजन करते रहिए। ये सभी सीरीज़ की जितनी भी एपिसोड हैं इनको देख डालिए, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा आपके लिए। अच्छा, उस दिन एक बात और मैंने आपको बताई थी कि फ़ारेनहाइट और डिग्री सेल्सियस माइनस फोर्टी डिग्री पर दोनों सेम होते हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। नेक्स्ट, गुप्त काल के दौरान चीन के किस यात्री ने भारत का भ्रमण किया? यानी कि गुप्त काल के टाइम पर कौन सा चीनी यात्री था वो भारत आया था? तो दोस्तों गुप्त काल में आया था फाह्यान। कौन? फाह्यान आया था गुप्त काल में। ह्वेनसांग आया था दोस्तों ये हर्षवर्धन के काल में, ठीक है। अभी हम लोग डिटेल में जानते हैं सबके बारे में, पहले फाह्यान के बारे में बात करें। फाह्यान दोस्तों ये तीन सौ निन्यानवे ईस्वी से लेकर के चार सौ चौदह ईस्वी तक रहा था भारत में, ठीक है। और गुप्त काल के शासनकाल में आया था। उस टाइम पर गुप्त के चंद्रगुप्त द्वितीय थे राजा, ठीक है, गुप्त वंश के, उन्हीं के दरबार में आया था। ओके, इनके बाद आए ह्वेनसांग। ह्वेनसांग दोस्तों ये हर्षवर्धन के काल में आए थे, सातवीं सदी थी, ठीक है। सातवीं सदी में ह्वेनसांग आया था हर्षवर्धन के कार्यकाल में, इसको याद रखिएगा, हर्षवर्धन का शासनकाल चलता था उस टाइम पर आया था ह्वेनसांग। ओके, इसके बाद कौन आया? इसके बाद अलबरूनी आया था। अलबरूनी, अलबरूनी आया था। वो कब आया था? अलबरूनी दोस्तों आया था महमूद गजनवी की सेना के साथ आया था। महमूद गजनवी कब आया था आपको पता होना चाहिए, मैंने आपको बताया है 1025 ईस्वी में आया था, 17 बार आक्रमण किया था। किस पर? सोमनाथ मंदिर पर, गुजरात के सोमनाथ मंदिर पर 17 बार आक्रमण किया था महमूद गजनवी 1025 में ईस्वी में। उसी टाइम पर आया था अलबरूनी। अलबरूनी उन्हीं के साथ आया था, महमूद गजनवी की सेना के साथ, और इसने एक पुस्तक लिखी तहकीक ए हिंद। क्या पुस्तक लिखी? तहकीक ए हिंद। हालांकि इसने तो लिखी हैं 14 पुस्तकें, लेकिन तहकीक ए हिंद उस टाइम पर लिखा गया था, ठीक है। चलिए अलबरूनी हो गया। इसके साथ ही मेगस्थनीज, एक नाम ये भी है बहुत ज़्यादा फेमस है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, मेगस्थनीज कब आया था। मेगस्थनीज दोस्तों आया था ये मौर्य वंश के शासन में, ये चंद्रगुप्त मौर्य के जब उनका टाइम पीरियड चल रहा था, कार्यकाल चल रहा था, शासनकाल चल रहा था, उस टाइम आया था मेगस्थनीज। और मेगस्थनीज ने कौन सी पुस्तक लिखी? इंडिका लिखी। इंडिका लिखी मेगस्थनीज ने, इसको भी याद रखना है आपको। ये सभी जो यात्री होते थे ना, देखिए हम लोग को कैसे पता चला इतिहास, हम लोग को इतिहास ऐसे पता चला कि कोई यात्री आया और उसने अपनी किताब लिखी, ठीक है। तो किताब लिखी तो उसी किताब पर आधारित हम लोग जानते हैं जानकारियाँ, जो जो चीज़ें उस घटनाओं में हुई, मैच कराया जाता है कि किसने अपनी किताब में क्या-क्या लिखी हैं, उनमें से क्या-क्या चीज़ें मैच हो रही हैं। क्योंकि होता क्या था, जो राजा होता था वो जहाँ पर जाता था शासन करने, तो वो कोशिश उसकी ये भी रहती थी कि वो अपने आप को बहुत ऊंचा दिखाए और वहाँ का जो इतिहास हो, वहाँ का जो कल्चर हो, उसको समाप्त कर दे। मुगल वंश के राजा ये ज़्यादा करते थे, ठीक है। ये लोग इतिहास बदलते थे, इतिहास के सबूत को मिटाने का प्रयास किया करते थे। तो ऐसे में मिलाया भी जाता है, मैच भी कराया जाता है कि जो विदेशी यात्री आए थे वो लोग अपनी अपनी किताबों में क्या लिखे, उनका क्या व्यू रहा, तो उनसे ज़्यादा मैच कराया जाता है, ठीक है। गोयलाचा ला पास, या अभी आपको कहीं कहीं दिखेगा गोयालाचा, ठीक है, गोयालाचा पास या दर्रा, ठीक है, पास को दर्रा कहा जाता है। तो गोयालाचा दर्रा है दोस्तों सिक्किम में। कहाँ पर है? सिक्किम में है गोयालाचा। अब देखिए सिक्किम में ये दर्रा है, 2003 में इसे खोला गया था। कब? 2003 में। सिक्किम में और कौन सा है? नाथुला है, नाथुला दर्रा भी है सिक्किम में। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि ये भारत और चाइना के बीच में व्यापार सबसे ज़्यादा यहीं से होता है, ठीक है, नाथुला दर्रा से। अब देखिए बाकी के स्टेट में कौन-कौन से दोस्तों हैं दर्रे, उसके बारे में आपको बता दे रहा हूँ। हालांकि उस दिन भी मैंने आपको बताया था, फिर से आज रिवाइज करा दे रहा हूँ। जैसे जम्मू कश्मीर में काराकोरम है, जोजिला है, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में क्या है? हिमाचल प्रदेश में है दोस्तों बारालाचा, सिपकिला, रोहतांग, ठीक है। इसके बाद उत्तराखंड में क्या है? उत्तराखंड में है माना नीति लिपुलेख। क्या क्या? माना नीति लिपुलेख, ये उत्तराखंड में है। केरल में दोस्तों है पालघाट।
केरल में पालघाट है और बालघाट है महाराष्ट्र में, दोनों याद रखिएगा, पालघाट केरल में, महाराष्ट्र में बालघाट। क्लियर। नेक्स्ट, पहला चॉकलेट बार किसने बनाया था? चॉकलेट बार पहली बार किसने बनाया था? तो दोस्तों इसे बनाया था जोसेफ फ्राई एंड सन्स ने। किसने? जोसेफ फ्राई एंड सन्स ने पहली बार चॉकलेट बार बनाया था। ओके, नेक्स्ट, कंप्यूटर के माउस का आविष्कार किसने किया? कंप्यूटर के माउस का आविष्कार बहुत बार मैंने आपको बताया है, डगलस एंगलबर्ट। ठीक है, डगलस माउस, माउस डगलस, आप लोग ऐसे याद कीजिए, दो तीन बार रिपीट कीजिए, अपने आप याद हो जाएगा, डगलस माउस। ठीक है, माउस क्या है? माउस दोस्तों एक पेरिफेरल डिवाइस है। मैंने आपको बताया था पेरिफेरल डिवाइस वो डिवाइसेस होती हैं जो बाहर से निकाली और हटाई जा सके। ठीक है, कनेक्ट डिस्कनेक्ट बाहर से किया जा सके तो वो पेरिफेरल डिवाइस हुई। इसके साथ ही माउस दोस्तों किस लिए काम आता है? इनपुट देने के लिए काम आता है। ठीक है, कोई आउटपुट तो निकालता नहीं है, इनपुट देने के लिए काम आता है, तो इसलिए ये इनपुट डिवाइस है। ठीक है, माउस हुआ, कीबोर्ड हुआ, ये सब इनपुट डिवाइसेस है। इसके अलावा प्रिंटर हुआ, स्कैनर हुआ या फिर मॉनिटर हुआ, ये सब आउटपुट डिवाइसेस हैं। तो इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस भी पूछी जाती हैं। नेक्स्ट, मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली से अपनी राजधानी किस स्थान पर बदली? मोहम्मद बिन तुगलक सबसे बुद्धिमान और सबसे विवादित शासक था ये अपने टाइम पर, और इसने दिल्ली से राजधानी चेंज करके दौलताबाद कर दी। कहाँ पर? दिल्ली से दौलताबाद अपनी राजधानी स्थानांतरित कर दी थी। ठीक है, अच्छा, दौलताबाद का नाम भी इसने दौलताबाद रखा था, इसका नाम पहले देवगिरी था। क्या नाम था? देवगिरी। देवगिरी नाम का को चेंज करके इसने दौलताबाद रख दिया और उसे अपनी राजधानी बना दिया। इसने दोस्तों दीवाने कोही की स्थापना की थी। दीवाने कोही जो था वो कृषि विभाग था एक, उसकी स्थापना की थी। बहुत बुद्धिमान भी माना जाता था, लेकिन कुछ लोग इसे पागल भी कहते थे, क्योंकि इसने सांकेतिक मुद्रा चलाया था। सांकेतिक मुद्रा यानी कि संकेत कर दो किसी को, समझ लो मुद्रा दे दिए, ठीक है, इस प्रकार से कुछ सांकेतिक मुद्रा था। और अब, अब इसे चाहे बेवकूफ़ कहें, चाहे पागल कहें, या फिर कहें एडवांस या दूरदर्शी। अब आप देखिए, वैसे अगर अभी देखा जाए तो अभी हम लोग वर्चुअल करेंसी यूज़ करते हैं ना, वर्चुअल करेंसी हुआ या फिर ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस हुआ, ये सब कुछ इसी प्रकार से तो है। इसने भी अपने टाइम पर कुछ ऐसा ही सिस्टम लगवाया होगा, ठीक है, इसका भी कुछ रूल्स रेगुलेशंस रहा होगा उस टाइम पर। फिलहाल आप लोग तुगलक वंश के बारे में ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो आप लोग हमारी वीडियो देख सकते हैं एमजेटी ऐप पर जा करके। नेक्स्ट बात करते हैं, दूध को दही में बदलने की क्रिया किस बैक्टीरियम का प्रयोग किया जाता है, यानी किस बैक्टीरिया का प्रयोग किया जाता है दूध को दही में चेंज करने के लिए। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था एक दिन, अगर आपको याद हो इसी सीरीज़ में, जहाँ पर लैक्ट मिल जाए, जिस भी वर्ड में लैक्ट मिल जाए समझ लीजिए वो दूध से ही संबंधित है। तो यहाँ पर आपको कहाँ पर दिख रहा है, लैक्टोबैसिलस। अभी मैं इसका कई एग्जाम्पल बताऊंगा लैक्ट का, ठीक है। लैक्टोबैसिलस, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया जो है इसका प्रयोग किया जाता है दूध को दही में चेंज करने के लिए। अब देखिए ये तो लैक्टोबैसिलस हो गया, बैक्टीरिया का नाम हो गया। अगर आपसे दही में पाए जाने वाला बैक्टीरिया पूछा जाए तब भी आप यही बताएंगे, क्योंकि दही में चेंज करने पर यही बैक्टीरिया यूज होता है, ठीक है। दूसरा पॉइंट, अगर आपसे पूछा जाए कि दूध में पाए जाने वाला एसिड कौन सा है? तो दोस्तों लैक्टिक एसिड होता है। लैक्टिक एसिड जो होता है वो पाया जाता है दूध में। एक और पॉइंट लैक्ट से, दूध को, दूध की शुद्धता मापने की इकाई कौन सी है, उसे किससे मापा जाता है? तो लैक्टोमीटर से। किससे? लैक्टोमीटर से दूध, दूध को, दूध की शुद्धता को मापा जाता है। ओके, अच्छा, दूध से दही बनने की प्रक्रिया कौन सी प्रक्रिया है जरा बताइए। अभी आपको उस दिन बताया था मैंने कि ये रासायनिक प्रक्रिया है। कैसे दोस्तों? अगर कोई भी ऐसा प्रोसेस हो, कोई भी ऐसा मटेरियल हो जिसको दूसरे मटेरियल में चेंज करने के बाद दोबारा से रिवर्स प्रोसेस ना हो पाए, ठीक है, यानी वो मटेरियल एक बार चेंज हो जाए तो दोबारा से दोबारा अपने पुरानी अवस्था में ना आ पाए, तो वो रासायनिक प्रक्रिया होती है, बाकी भौतिक प्रक्रिया होती है। ठीक है, तो ये दूध से दही का बदलना एक रासायनिक प्रक्रिया है, पहली चीज़। एक और बात आती है कि दूध सफ़ेद क्यों होता है? तो दूध में दोस्तों एक प्रोटीन पाया जाता है कैसीन, कैसीन या केसिन कहीं कहीं मिलेगा। कैसीन या केसिन की वजह से दूध का रंग जो होता है वो सफ़ेद होता है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि दूध में पाए जाने वाले प्रोटीन का क्या नाम है, तो केसिन है। ओके, दूध में लगभग दोस्तों हर प्रकार के विटामिन पाए जाते हैं, मिनरल्स पाए जाते हैं, इसी वजह से इसे संपूर्ण आहार कहा जाता है। नेक्स्ट, अगला है एम एम यू का विस्तार क्या है? M M U, M M U का फुल फॉर्म होता है दोस्तों memory management unit. Memory management unit का काम क्या होता है? इसका काम ये होता है, कोई भी डिवाइस होता है, कोई कंप्यूटर ले लेते हैं यहाँ पर, तो कंप्यूटर में जो मेमोरी होती है उसका मैनेजमेंट करना, उसको कैसे ऑपरेट करना है, ये काम होता है एम एम यू का, मेमोरी मैनेजमेंट यूनिट का। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं। अगला, निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थल तिब्बत में है? कौन सी नदी है जो तिब्बत में है? ठीक है, तो दोस्तों गोदावरी बिल्कुल नहीं है ये, ठीक है, मध्य भारत की नदी है। और महानदी ये उड़ीसा में है, ये भी नहीं है। ब्रह्मपुत्र नदी, ब्रह्मपुत्र नदी दोस्तों ये तिब्बत से निकलती है और अरुणाचल प्रदेश, असम होते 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 ये आकर के बांग्लादेश में गिरती है। ठीक है, बांग्लादेश में एक्चुअली में आने से पहले, गिरने से पहले ये गंगा नदी के साथ मिल जाती है, और जब गंगा नदी के साथ मिल जाती है तब इसका नाम, इस संयुक्त जलधारा का नाम हो जाता है मेघना। क्या नाम हो जाता है? मेघना। ब्रह्मपुत्र नदी जब बांग्लादेश में इंटर करती है तो बांग्लादेश में इसे जाम जमुना नदी कहते हैं। क्या? जमुना नदी कहते हैं। और गंगा नदी जब बांग्लादेश में इंटर करती है तो इसे पद्मा नदी कहते हैं। और जब ये दोनों आपस में मिल जाती है तो इसे क्या कहते हैं? मेघना। इस जलधारा को मेघना कहा जाता है। फिर इन्होंने यहाँ पर सुंदरवन का डेल्टा बनाती है ये, और उसके बाद बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तो ये है ब्रह्मपुत्र नदी। असम में अच्छा जब ये आती है तो ये भारत की सबसे चौड़ी नदी बन जाती है, आठ किलोमीटर की चौड़ाई इसकी हो जाती है। और उसी चौड़ाई के बीच में इसने छोटी-छोटी कई द्वीपें भी बनाई हुई हैं, नदी द्वीप बनाए हैं। और उन नदी द्वीप में एक है माजुली द्वीप, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, ब्रह्मपुत्र नदी पर ही बना है। इसे भी याद रखिएगा, ब्रह्मपुत्र नदी पर बोगीबील ब्रिज बनाया गया है, जो कि दोस्तों दुनिया का सबसे लंबा रेल रोड ब्रिज है। और ब्रह्मपुत्र नदी पर ही अभी हाल ही में गुवाहाटी में एक बनाया गया है, रोपवे का निर्माण किया गया है, जो कि भारत का सबसे लंबा नदी रोपवे है, इसको भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट, कैश मेमोरी क्या होती है? कैश मेमोरी, कैश मेमोरी या कैसे मेमोरी? देखिए दोस्तों, कैसे मेमोरी जो होती है ये रैम होती है, रैंडम एक्सेस मेमोरी। कैसे मेमोरी का काम ये होता है कि जैसे आप कोई ऐप यूज़ कर रहे हो अपने मोबाइल में, ठीक है, ऐप यूज़ कर रहे हो, उसको ऐप को बंद कर दिए हो, किसी दूसरे ऐप को यूज़ कर रहे हो, फिर भी वो बैकग्राउंड में चलता रहता है। मान लीजिए आप दूसरा ऐप यूज़ कर रहे हो, लेकिन पहले ऐप में आपको नोटिफिकेशन शो हो जाता है। कैसे शो हो जाता है? इसका मतलब है वो बैकग्राउंड में चल रहा होता है, ठीक है। तो ये सब होता है कैसे मेमोरी के कारण ही। कैसे मेमोरी दोस्तों वो बैकग्राउंड में चलाने के लिए, रन कराने के लिए ही यूज होती है, ये टेम्प्रोरी होती है, ठीक है। इसको आप लोग परमानेंट मत समझिएगा। जैसे कि अगर आप मोबाइल डिवाइस को स्विच ऑफ कर देते हैं फिर ऑन करते हैं तो कैसे मेमोरी अपने आप रीसेट हो जाती है, ठीक है। ये कोई ऐसा नहीं होता है कि ये स्टोरेज है, permanent storage read only memory में होता है। देखिए मैं आपको मेमोरी बता ही देता हूँ। Random access memory, read only memory, दो प्रकार की मेमोरी हुई बेसिक तौर पर। रैंडम एक्सेस मेमोरी यानी कि ये रैंडमली चलती रहती है, एक्सेस के लिए होती है, टेम्प्रोरी होती है, ये कभी भी इरेज हो सकती है, ठीक है। सिस्टम को, डिवाइस को अगर बंद करना हो तो ये अपने आप क्लियर हो जाती है, जो वर्क चल रहा होता है वो रीसेट हो जाता है। रीड ओनली मेमोरी में ऐसा नहीं है। जब भी जनरली आप जो मेमोरी जानते हो, जो मेमोरी कार्ड चाहे आप बाहर से लगाते हो या फिर इंटरनल स्टोरेज होता है, वो रीड ओनली मेमोरी होता है। यानी इसमें आप अगर कोई फाइल स्टोर करते हो तो ये स्टोर रहेगी, चाहे आप स्विच ऑफ करो, रीसेट करो, रीस्टार्ट करो, कुछ भी करो, जब तक कि आप इसे डिलीट ना करो, ठीक है। जैसे आप लोग इमेज, ऑडियो, वीडियो जो भी स्टोर करते हो वो रीड ओनली मेमोरी में स्टोर करते हो। अब रीड ओनली मेमोरी भी कई टाइप की होती हैं। एक होता है पी रोम, ठीक है, पी रोम, पेन ठीक से चल नहीं रही है। पी रोम का मतलब प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी हो गया, ठीक है, प्रोग्रामिंग की जाती है इसमें। एक होता है ई पी रोम, ठीक है, erasable programming read only memory होता है, इसे इरेज किया जा सकता है प्रोग्राम को, ठीक है। एक होता है E E P ROM, E E P ROM, E E P ROM दोस्तों electrically erasable programming read only memory होता है, यानी इसको इलेक्ट्रिकली इरेज किया जा सकता है, ठीक है। अल्ट्रावायलेट रेज वगैरह डाली जाती हैं इरेज करने के लिए, मेमोरी मैपिंग का ये सब पार्ट है मेमोरी, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर कैसे मेमोरी जो होता है उसके बारे में जान लीजिए, ये रैंडम एक्सेस मेमोरी होती है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से क्या न्यूक्लियस में परमाणु क्रमांक को दर्शाता है? न्यूक्लियस में परमाणु क्रमांक को क्या दर्शाता है? प्रोटॉन। अब देखिए दोस्तों, कई बार मैंने आपको इसी सीरीज में बताया है कि कोई भी परमाणु का नाभिक हो, कोई भी न्यूक्लियस हो, उसमें सिर्फ और सिर्फ प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं, ठीक है। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन कहाँ पाए जाएंगे? हमेशा न्यूक्लियस में पाए जाएंगे, नाभिक में पाए जाएंगे। इसके चारों तरफ जो कक्षक होते हैं, जो ऑर्बिट्स होते हैं, उसमें इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं, ठीक है। ऑर्बिट्स में हमेशा इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इलेक्ट्रॉन किसका चक्कर लगा रहा है? नाभिक का चक्कर लगा रहा है, ठीक है। अब जो प्रोटॉनों की संख्या होती है वो होती है परमाणु क्रमांकों की संख्या के बराबर। परमाणु क्रमांक जितना होगा उतना ही प्रोटॉन की संख्या होगी। प्रोटॉनों की संख्या और न्यूट्रॉनों की संख्या अगर जोड़ दी जाती है तो वही हो जाती है द्रव्यमानों की संख्या, ठीक है, उसका परमाणु भार जिसे कहते हैं। आपको एक फार्मूला बताया था ना, A equal to N plus Z, इसे भी आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट टर्म है, यहीं से सब कुछ बन जाता है। चलिए, न्यूट्रॉन जो हो गए, न्यूट्रॉन्स अगर किसी परमाणु के, कई परमाणुओं के अगर न्यूट्रॉन सम, समान है, न्यूट्रॉनों की संख्या समान है तो सम न्यूट्रॉनिक कहलाएगा, प्रोटॉनों की संख्या समान है तो समस्थानिक कहलाएगा, और अगर द्रव्यमानों की संख्या समान है तो सम द्रव्यमानिक या समभारिक कहलाएगा। क्लियर। नेक्स्ट, फ्रंटियर गांधी के नाम से किसे बुलाया जाता है या किसे जाना जाता है? तो फ्रंटियर गांधी के नाम से दोस्तों खान अब्दुल गफ्फार खान जी को जाना जाता है। किसे? खान अब्दुल गफ्फार खान को। खान अब्दुल गफ्फार खान दोस्तों ये उन्नीस सौ उनतीस में, 1929 में खुदाई खिदमतगार पार्टी की स्थापना किए थे। किसकी? खुदाई खिदमतगार पार्टी की स्थापना की थी। इस पार्टी का क्या काम था? इस पार्टी का काम था जो लोग आंदोलन में हिस्सा ले रहे थे उनको ये लोग खाना वगैरह खिलाते थे, ठीक है, खाना खिलाना, पानी पिलाना, ये सब काम इनका, इनका होता था। अच्छा, ये जो पार्टी के लोग थे वो कुर्ता पहनते थे। क्या? कुर्ता पहनते थे। इसी वजह से इन्हें लाल कुर्ता आंदोलन के नाम से भी जाना गया इनके आंदोलन को, और लाल कुर्ती दल भी कहा गया, ये भी ध्यान रखिएगा, वर्ड पूछा जाता है। अच्छा, खान अब्दुल गफ्फार खान को भारत रत्न भी दिया गया उन्नीस सौ सतासी में, 1987 में इनको भारत रत्न से नवाजा गया और ये पहले विदेशी व्यक्ति बने भारत रत्न पाने वाले उन्नीस सौ सतासी में। क्लियर। चलिए नेक्स्ट, विजयनगर साम्राज्य के पहले राजा कौन थे? विजयनगर साम्राज्य, तो दोस्तों हरिहर ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी, हरिहर और बुक्का ने। तो हरिहर जो था वो विजयनगर साम्राज्य का पहला राजा हुआ और इसके सबसे बड़े राजा हुए दोस्तों कृष्णदेव राय, ठीक है, कृष्णदेव राय जो हैं विजयनगर के महानतम राजा हुए। अच्छा, ये विजयनगर जो साम्राज्य था कब से कब तक चला? इसकी स्थापना दोस्तों तेरह सौ छत्तीस में की थी इन्होंने, हरिहर ने, हरिहर और बुक्का ने तेरह सौ छत्तीस में की थी और पतन इसका हुआ पंद्रह सौ पैंसठ में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, दांत का एनेमल किससे बना होता है? दांत का एनेमल, दांत का एनेमल दोस्तों ये बना होता है कैल्शियम फास्फेट से, कैल्शियम फास्फेट से बना होता है दांत का एनेमल। दांत दोस्तों मनुष्य के शरीर में या मुंह में चार प्रकार के पाए जाते हैं। कौन कौन से? कृतंक, छेदक, अग्रचर्वणक, पश्चचर्वणक, ठीक है। चार दांत हो गए, चार प्रकार के दांत हो गए। टोटल दांतों की संख्या होती है बत्तीस। स्वस्थ मनुष्य के शरीर में बत्तीस दांत होते हैं। हालांकि दांत दो बार आते हैं, एक बार बचपन में आता है दूध का दांत, उसके बाद फिर बाद में दांत आता है, रियल दांत आता है जो, ठीक है। तो टोटल बत्तीस दांत होते हैं एक वयस्क मनुष्य के शरीर में। अच्छा, पायरिया रोग जो है, पायरिया, पायरिया रोग जो है ये संबंधित है मसूड़ों से, दांतों से ही संबंधित एक रोग होता है, ठीक है, दांत कमज़ोर हो जाता है इसमें, तो पायरिया रोग भी पूछा जाता है। रूट कनाल ट्रीटमेंट भी पूछा जाता है, R T C, R C T, R C T यानी रूट कनाल ट्रीटमेंट, ये भी दांत से ही रिलेटेड है, ठीक है, रूट कनाल ट्रीटमेंट किया जाता है। चलिए नेक्स्ट, निम्नलिखित विकल्पों में गलत जोड़ी का चयन करें। गलत जोड़ी कौन सी है? चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य वंश का शासक था, बिल्कुल सही है। राजा राज चोल का, ये भी सही है। कनिष्क का कुषाण, ये भी सही है। बिंबिसार गुप्त वंश, ये बिल्कुल गलत है। बिंबिसार ने दोस्तों हर्यक वंश की स्थापना की थी। कब की थी? 544 बीसी में। 544 बीसी यानी कि ईसा पूर्व में इसकी स्थापना की थी। हर्यक वंश कब तक चला था? हर्यक वंश दोस्तों चला था ये चार सौ बानवे में तक, ठीक है, चार सौ बानवे बीसी तक चला था, ईसा पूर्व तक चला था हर्यक वंश। अब देखिए बिंबिसार की राजधानी क्या थी, यानी हर्यक वंश की राजधानी क्या थी? तो इसकी राजधानी थी गिरिब्रज। क्या? गिरिब्रज थी इसकी राजधानी। अच्छा, बिंबिसार के बेटे का नाम था अजातशत्रु। अजातशत्रु ने अपने पप्पा को मारा और गद्दी हासिल कर ली, ठीक है। इसके बाद अजातशत्रु का पुत्र हुआ उदायन। उदायन ने भी अपने पप्पा को मारा और गद्दी हासिल कर ली, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं अगला, श्रीलंका में अधिकांशतः लोग किस धर्म का अनुसरण करते हैं? श्रीलंका में, श्रीलंका में दोस्तों बौद्ध धर्म का अनुसरण करते हैं मैक्सिमम लोग, ठीक है। और इनफैक्ट आपको याद भी होगा मौर्य वंश में जो अशोक सम्राट हुए, अशोक सम्राट ने अपने बेटे बेटी यानी बेटा का नाम था महेंद्र और बेटी का नाम था संघमित्रा, इन दोनों को भेजा था बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए। कहाँ पर भेजा था? श्रीलंका में भेजा था। पीपल का पेड़ ले गए थे, पीपल का पेड़ भी ले गए थे वो लोग। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। अगला है, भारत में छोटी दूरी का सतह से हवा में सरफेस टू एयर मिसाइल कौन सी है? सरफेस टू एयर मिसाइल छोटी दूरी की कौन सी है इनमें से आप लोग बताइए ऑप्शन से, ये आपके लिए क्वेश्चन है आज। अच्छा, मैंने आपको अभी एक वीडियो दी हुई है डीआरडीओ टेस्टिंग के नाम से। डीआरडीओ ने जो जो भी अभी हाल ही में टेस्टिंग किए हुए हैं, जो जो भी मिसाइल की, जो जो भी स्क्रैमजेट तकनीकी की, उन सब पर वो डिटेल्ड वीडियो है, आप लोग देखिएगा ज़रूर। यहाँ पर ऊपर लिंक बनकर आ रहा होगा, उसको देखिएगा और इस क्वेश्चन का आंसर कर दीजिएगा। तो बस दोस्तों फिलहाल इतना ही वीडियो में। आपको वीडियो कैसी लगी, कितना नॉलेज मिला आज की वीडियो से, आप लोग कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। क्या आपके लिए ये वीडियो सीरीज़ हेल्पफुल हो रही है कि नहीं, ये भी बताइएगा और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आप लोग शेयर करोगे तो मैं डेली प्रतिबद्ध रहूँगा इस वीडियो को कंटिन्यू करने का, तो आप लोग शेयर ज़रूर कर दिया करो। जितना भी आपके पास फेसबुक पर ग्रुप हो, व्हाट्सएप पर ग्रुप हो, टेलीग्राम पर ग्रुप हो, आप लोग शेयर कर दिया करो, ठीक है, बिना कहे। सब्सक्राइब भी कर लो चैनल को, जिससे ऐसी वीडियोज़ मिल जाएं। बाकी एपिसोड को भी देख लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।